हमारी माताजी जिन्होंने ना कोई कोर्स किया है, ना कोई डिग्री ली है पकवान बनाने में, और लेकिन अगर आप उनके हाथ का खाना खा लेंगे तो उंगलियां चाटते रह जाएंगे। और हम लोग जो कि हमारी भी पत्नी, जब हम शादी हुई, जब मेरी पत्नी आई तो उनको भी मेरी माताजी ने काफ़ी सिखाया और आज उन्हीं की बदौलत, मेरी माताजी की बदौलत ही उन्होंने भी काफ़ी कुछ सीखा है खाना बनाना। तो फिर एक दिन ऐसे ही बात हो रही थी तो माताजी ने कहा कि आने वाली पीढ़ियों का क्या होगा, जो अब जनरेशन आ रही है उसका क्या होगा। हम लोगों ने तो खाना बनाना सीख लिया या संस्कार भी जो हैं सीख लिए, जो हम लोगों को मिल गए, लेकिन अब आने वाली जो पीढ़ी है, आने वाली जो जनरेशन है, उसको सामने तो और समस्या खड़ी हो रही है कि वो ये संस्कार कहाँ से सीखेगी, क्योंकि उसको कोई बताने वाला नहीं। हम लोग भी जो बताए गए, हम लोगों को जो नॉलेज है, हम लोग जो बताए गए, लेकिन उसके बाद क्या। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए ये हुआ कि क्यों ना अपने जितने पूर्वांचल के पकवान हैं और पूर्वांचल के संस्कार हैं उनको एक पुस्तक के रूप में समेटा जाए और उसमें प्रस्तुत किया जाए, ताकि वो एक स्मृति के रूप में, एक पुस्तक के रूप में आपके समक्ष रहेगा और आप उसको जब चाहे देख सकते हैं और उससे अपने संस्कार और अपने पकवानों के बारे में जान सकते हैं कि हमारे क्या पकवान हैं।